हेलो दोस्तों, नमस्कार। Exist Academy में आप सभी का स्वागत है। मैं आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और Static Gk की तैयारी Exist Academy के साथ बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि Static Gk classes continue start हो चुकी हैं और आपको यह भी पता है कि ये सारे क्वेश्चन आपकी किसी परीक्षा के लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाले हैं, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन जो आपके हैं ये कहीं ना कहीं किसी ना किसी परीक्षा से उठाकर रखे गए हैं। तो आप लोग हमारे साथ अच्छे से लगे रहिए और बेहतरीन तरीके से तैयारी करते रहिए, क्योंकि दोस्तों अगर आपको एक जॉब या एक सीट यूपीपी या रेलवे में अपनी पक्की करनी है तो हमारे साथ मेहनत बराबर करिए, क्योंकि जितना मेहनत हम आपके लिए करते हैं उससे ज़्यादा मेहनत आपको अपने लिए करनी पड़ेगी, तभी जाके आप सफलता हासिल कर पाएंगे। क्योंकि यहाँ परीक्षा, ये, ये दुनिया आपके जैसे न जाने कितने धुरंधरों से भरी हुई है और आपको उन धुरंधरों को पीछे छोड़ना है, और जब तक आप ऐसा नहीं करेंगे तब तक आप सिलेक्ट नहीं हो सकते हैं। तो मेहनत करिए, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए और हमारे साथ इन क्वेश्चनों की नोट्स बनाते रहिए। और दोस्तों, अपने समय का कभी दुरुपयोग नहीं करना है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि जीत लो हर लम्हा, जीत लो हर वो लम्हा, क्योंकि समय बीत जाने के पास, बीत जाने के बाद यादें आती हैं या यादें रह जाती हैं, लेकिन वक्त नहीं आता है। अगर एक बार समय आपका बीत गया तो फिर से समय लौट के आने वाला नहीं है। तो इसीलिए अपने समय का हमेशा सदुपयोग करें, चीज़ों को अच्छे तरीके से कवर करते रहिए, जितना आपको बताया जाता है पर डे उसको पढ़िए, नोट्स बनाइए अच्छी से और उसको रिवाइज करते रहिए, तब जाके कहीं आपको सफलता मिलेगी। क्योंकि आज के ज़माने में एक नौकरी लेना बहुत बड़ी बात है और उन्हीं बच्चों का सिलेक्शन होता है जो मेहनत करते हैं, जो अपने दम पर कुछ कर गुजरने की चाह रखते हैं। तो आप लोग बेहतरीन तरीके से हर चीज़ को एक प्लानिंग के अकॉर्डिंग अच्छे से कवर करते रहिए। अगर आपको सफल होना है तो आपकी प्लानिंग अच्छी होनी चाहिए। एक शिकारी को अगर शिकार करना होता है तो पहले जो उसकी प्लानिंग होती है उसको बहुत अच्छे तरीके से डेवलप करता है। तो आप भी एज ए शिकारी के जैसे कार्य करिए और एक सीट आप अपनी पक्की करिए और अपने माँ बाप का नाम रोशन करिए। तो अच्छी तरीके से तैयारी करिए। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी लोग हमारे साथ सारी चीज़ों को अच्छे से कवर करते रहेंगे। और मैं कहता हूँ दोस्तों कि नामुम-, नामुमकिन कुछ भी नहीं है, हम वह सब कर सकते हैं जो हम सोच सकते हैं।
और हम जो चीज़ें सोच सकते हैं उसके बारे में कार्य कर सकते हैं, प्लानिंग बना सकते हैं। तो अगर आपने सोच रखा है कि मुझे नौकरी लेनी है तो उसको अचीव करने के लिए, अपने सपनों को पूरा करने के लिए अच्छी तरीके से उस पर कार्य करना शुरू कर दीजिए। तो हमारे साथ पेन कॉपी लेकर बैठ जाइए और एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से नोट डाउन करते रहिए। और मैं बता दूं कि इस श्रृंखला के सारे क्वेश्चन आपकी किसी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं और एक के बाद एक क्वेश्चन जितनी देर तक आप टाइम देंगे उतना ही आपका सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ते जाएंगे, क्योंकि ये श्रृंखला जब तक यूपीपी नहीं आएगी लगभग 20-30 क्लासेस आपकी बनने वाली है। तो आप लोग अच्छे से मेहनत करते रहिए। तो बच्चों, दोस्तों, देरी न करते हुए आइए इस श्रृंखला के पहले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। और इस श्रृंखला का पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। कह रहा है कि डॉक्टरों द्वारा प्रयुक्त होने वाला स्टेथोस्कोप जिस सिद्धांत पर कार्य करता है वह है, ठीक है, तो करा व्यक्तिकरण, परावर्तन, अपवर्तन, ध्वनि तरंगों का अध्यारोपण। तो भैया जो स्टेथोस्कोप होता है जिसको आला बोलते हैं, ये किस पर कार्य करता है? तो ध्वनि तरंगों के अध्यारोपण पर कार्य करता है। तो देखो यहाँ पर कह रहा है डॉक्टरों द्वारा प्रयुक्त होने वाला स्टेथोस्कोप आला ध्वनि तरंगों के अध्यारोपण सिद्धांत पर कार्य करता है। इस यंत्र के माध्यम से डॉक्टर हृदय तथा फेफड़ों के रोगों की पहचान करते हैं। ठीक है, अब ध्यान ये देना है भैया कि जो कहने का मतलब हार्ट होता है, मनुष्य का हृदय, मनुष्य का जो हृदय होता है, हृदय एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? बहत्तर बार। और दो हृदय धड़कनों के बीच की दूरी, जैसे ये दो बार धड़की थी, कितना होता है? जीरो पॉइंट एट सेकंड होता है। ठीक है, कितना होता है? जीरो पॉइंट एट सेकंड होता है। ठीक है, और ये जो मनुष्य का हार्ट होता है, मनुष्य का हार्ट, ठीक है, यही क्या करता है भैया, एक सेकंड में बहत्तर, सॉरी एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता भी है। नवजात शिशुओं में धड़कन अलग होती है, वयस्क मनुष्य की बहत्तर होती है। ठीक है, तो इन सब चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा। तो option number A is, sorry question number first का ए इज राइट. आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने माउंट आबू के पास कायादार गांव में गोरी राजवंश के मोहम्मद गौरी को हराया था? ठीक है, ऑप्शन ए भीम देव सोलंकी प्रथम, ऑप्शन बी है कुलोधुंगा चोल प्रथम, ऑप्शन सी भीम देव सोलंकी द्वितीय और कुलोधुंगा चोल द्वितीय। ठीक है, तो इसको किसने भैया हराया था? भीम देव सोलंकी द्वितीय ने। किनको हराया था? मोहम्मद गौरी को। ठीक है, कह आक्रमण किया परंतु मूलराज या भीम सोलंकी द्वारा अपनी योग्य एवं साहसी विधवा माँ नैनिका देवी के नेतृत्व में माउंट आबू पर्वत के निकट इन्होंने हराया था। किसको? मोहम्मद गौरी को। अब भैया जो मोहम्मद गौरी था ना, मोहम्मद गौरी की भारत में पहली हार थी। मोहम्मद गौरी की भारत में यह पहली हार थी। और मोहम्मद गौरी की दूसरी हार तराइन का जो प्रथम युद्ध था, तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? ग्यारह सौ इक्यानबे में। किसके किसके बीच? मोहम्मद गौरी, मोहम्मद गौरी प्लस पृथ्वीराज चौहान के बीच। और इसमें पृथ्वीराज चौहान क्या हुआ था? जीत गया था। पृथ्वीराज चौहान क्या हुआ था? जीत गया था। ओके, और बाद में फिर होता है तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानबे। तराइन का द्वितीय युद्ध कब होता है? ग्यारह सौ बानबे में। यह युद्ध भी गौरी, गौरी प्लस चौहान के बीच होता है। इस युद्ध में क्या होता है? पृथ्वीराज चौहान हार जाता है और मोहम्मद गौरी जीत जाता है। तो ये हुआ तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे, मोहम्मद गौरी और जो है, गौरी के बीच और चौहान के बीच। इसमें चौहान जीतता, गौरी हारता है। तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानबे में, इसमें मोहम्मद गौरी जीत जाता है और पृथ्वीराज चौहान हार जाता है। ओके बच्चा, तो आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। अगला क्वेश्चन क्या रहा है? <clears throat> कह रहा है कि पारिस्थितिक तंत्र के या पारिस्थितिकी के जनक कौन है? आर्नेस्ट हैकल, दूसरा है चार्ल्स डार्विन, फिर सी है ई वार्मिंग और डी है चार्ल्स एल्टन। तो भैया इसके जो जनक हैं वो हैं आपके आर्नेस्ट हैकल। कौन है? आर्नेस्ट हैकल। पारिस्थितिक यानी इकोलॉजी तंत्र के जनक हैं आर्नेस्ट हैकल। ये कहाँ के हैं? जर्मन के वैज्ञानिक हैं। और पारिस्थितिक तंत्र का सर्वप्रथम प्रयोग एजी टॉन्सले ने किया था या ऑन्सले, ये भी सही है। कब किया था? 1935 में। तो अगर कह दिया जाए पारिस्थितिक तंत्र का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था, तो भैया अर्नेस्ट हैकल ने किया था, ठीक है। और अगर कह दिया जाए इस शब्द का प्रयोग तो एजी टॉन्सले ने किया था, ठीक। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन कर रहा है बच्चा, यह क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अभिनव भारत की बात की गई है और अभिनव भारत से क्वेश्चन ज़्यादातर आपके बनते हैं, ये हमेशा आप ध्यान में रखिएगा। तो कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने क्रांतिकारी के एक गुप्त संगठन अभिनव भारत की स्थापना की थी? किसने की थी? अरविंद घोष, सचिंद्र सांथाल, सूर्य सेन, बी डी सावरकर। तो भैया इसकी स्थापना किसने की थी? बी डी सावरकर ने की थी। किसने? बी डी सावरकर ने। Option number D is right. और ध्यान दीजिए, करा 1904 में बी डी सावरकर ने अभिनव भारत नामक क्रांतिकारी का एक गठन किया, ठीक है। 1905 में अनेक अखबार में खुले तौर पर कुछ नेताओं ने इसका समर्थन किया था और वह आतंकवाद की वकालत करने लगे। अभिनव भारत की शाखाएं महाराष्ट्र के अलावा कर्नाटक, मध्य प्रदेश में भी स्थापित की गई थी। ये जो अभिनव भारत था, इसकी जो शाखाएं थी ये मध्य प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र में फैली हुई थी, ठीक। और 1904 में सावरकर ने नासिक में गणपति उत्सव मनाने के सिलसिले में 12 मेला मित्र नामक संगठन गठित की, गठित किया था। इसी, इसी कहने का मतलब अभिनव भारत को, अभिनव भारत को मित्र मेला भी कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? मित्र मेला भी कहा जाता है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है, छाप के लिख लीजिए, I am P most important ये क्वेश्चन है। यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनते हैं। ओके, आते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन कर रहा है कि मुगल सम्राट जिसने सर्वाधिक संख्या में हिंदू अधिकारियों की नियुक्ति की थी उसका नाम क्या है? अकबर, औरंगजेब, हुमायूं, शाहजहां। तो भैया सर्वाधिक मात्रा में जो नियुक्ति की थी ना वो औरंगजेब के शासनकाल में हिंदू की हुई थी, ठीक है। औरंगजेब को भले ही मतलब इसके समय को काला साम्राज्य, काला शासन कहा जाता है, बहुत ही दुष्ट शासक था ये, लेकिन इसने कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें अच्छी की थी, ठीक। तो औरंगजेब के शासनकाल में सबसे अधिक हिंदू मनसबदार थे। यद्यपि औरंगजेब पूरे मध्यकालीन शासकों में सबसे अधिक धार्मिक रूप से कट्टर माना, बहुत कट्टर व्यक्ति था ये औरंगजेब, ठीक है। लेकिन स्रोतों से ज्ञात होता है कि अकबर के समय जहां 22% मनसबदार हिंदू थे, वहीं औरंगजेब के समय में इनकी संख्या 33% थी। और ये देखो भैया औरंगजेब जो आपके हैं तानाशाह, इनकी ये इमेज आपके सामने बनी हुई है, ये एक इमेज आपके सामने बनी है, कौन है भैया? औरंगजेब है, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। औरंगजेब के समय को ही काला शासन कहा जाता है, यानी मुगल साम्राज्य, सॉरी मुगल साम्राज्य का काला साम्राज्य भी इसी के समय को कहा जाता है, काला शासन, ठीक है, क्योंकि बहुत दुष्ट शासक था ये, ठीक। अगला आते हैं भैया, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित मंदिरों में से किसे यूरोपियन नाविकों द्वारा ब्लैक पेगोड़ा भी कहा जाता है? ब्लैक पेगोड़ा के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए कोणार्क का सूर्य मंदिर, ऑप्शन बी है जगन्नाथ मंदिर, ऑप्शन सी है ब्रह्मेश्वर मंदिर और डी है मुक्तेश्वर। तो भैया कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है इसे ही ब्लैक पेगोड़ा के नाम से जाना जाता है। Option number A is right. अब करा कि पुरी स्थित कोणार्क का विशाल मंदिर सूर्यदेव नरसिंह देव वर्मन ने बनवाया था। इसको किसने बनवाया था भैया? नरसिंह देव वर्मन ने इसे बनवाया था, ठीक। क्या नाम था उनका? नरसिंह देव वर्मन। और कब? तेरहवीं शताब्दी में। किस शताब्दी में? तेरहवीं शताब्दी में बनाया था, ठीक। और कोणैया कहने का मतलब एक विशिष्ट शैली के लिए जाना जाता है। और कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है ना, इसे क्या कहा जाता है? ब्लैक पैगोड़ा। क्या कहा जाता है? काला पैगोड़ा, ब्लैक पैगोड़ा भी कहा जाता है। और ये उड़ीसा के पुरी में स्थित है। और भैया यहीं पे ध्यान देना, ये देखिए आपका ये मंदिर बनाया गया, ये मंदिर क्या हुआ है, दिखाया गया है इमेज में, ठीक है। आप लोग इसको देख लीजिएगा, ठीक। और ये जो कोणार्क सॉरी उड़ीसा है, उड़ीसा सरकार एक पुरस्कार देती है, कलिंग पुरस्कार। कौन सा पुरस्कार? कलिंग पुरस्कार। और कलिंग पुरस्कार का संबंध जो है ये विज्ञान क्षेत्र से है। कलिंग पुरस्कार का संबंध किससे है? विज्ञान क्षेत्र से है। और कलिंग पुरस्कार कौन सी सरकार देती है? तो उड़ीसा राज्य सरकार आपको देती है। यही कलिंग पर, इसी कलिंग पर दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में सम्राट अशोक ने क्या किया था? विजय प्राप्त किया था। ओके, कोई दिक्कत यहाँ तक? आते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका, कह रहा है कि दक्षिण अमेरिका का चौड़ा वृक्ष सही रहित घास का मैदान कहलाता है। चौड़ा वृक्ष रहित घास का मैदान कहलाता है सेल्वा, पंपास, प्रेरी, स्टेपीज। तो भैया क्या कहलाता है? सेल्वा कहलाता है। क्या कहलाता है? सेल्वा कहलाता है। तो कह रहा अमेरिका अमेजन बेसिन घाटी दक्षिण अमेरिका में स्थित सेल्वा क्या है? एक सदाबहार वर्षावन वाले घास के मैदान है। क्या है? सदाबहार वर्षा वाले वन घास के मैदान है। पंपास ये अर्जेंटीना और उरुग्वे दक्षिण अफ्रीका में स्थित समशीतोष्ण घास है। प्रियरी ये कनाडा और यूएसए के मध्य स्थित है। समशीतोष्ण घास के मैदान में जौ गेहूं कटोरा के रूप में प्रसिद्ध है। स्टैपी यूरोप में समशीतोष्णी घास के मैदान है। अब देखो भैया यहाँ पे सेल्वा क्या हुआ, ये देखो इमेज में दिखाया गया है। क्या किया गया? इमेज में दिखाया गया है। ओके, कोई दिक्कत यहाँ तक? और बच्चा अगर आपको एक क्लास आपकी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण लग रही है, चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलें, ताकि ये क्लासेस उन बच्चों तक पहुंच जाएं जो इन सब चीज़ों से बहुत दूर हैं, जिनके पास पैसे देकर कोई बैच लेने के लिए पैसे नहीं हैं, क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ें आपको फ्री ऑफ कोर्स मिल रही हैं। और मैं फिर कह रहा हूँ दोस्तों, जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे क्वेश्चन आपकी परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट होते चले जाएंगे। ठीक है, तो अगर आपको इस श्रृंखला को अच्छी तरह से क्लियर करना है तो क्लास के लास्ट तक बिल्कुल बने रहिएगा। ओके, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि स्वचालित वाहनों में प्रदूषण नियंत्रण हेतु सीएनजी में मुख्यतः उपस्थित होता है C H four, C O two, N two, H two. तो भैया क्या होता है? सी एच फोर होता है, अर्थात मीथेन गैस होती है। क्या होती है? मीथेन गैस होती है। क्या स्वचालित वाहनों में प्रदूषण नियंत्रण हेतु सी एन जी में मुख्यतः सी एच वन, यहाँ पे सी एच फोर होना चाहिए, यानी मीथेन अस्सी से छियानवे प्रतिशत तक उपस्थित होती है। और इथेन और प्रोपेन भी रहती है। इथेन और इथेन और क्या होती है? प्रोपेन भी होती है। इथेन और क्या होता है? प्रोपेन भी होता है। ठीक, या धुआं रहित कार्बन युक्त गैस जो प्रदूषण ना के बराबर करती है। ठीक, सीएनजी, अब जो सीएनजी होता है, सीएनजी का जो पूरा नाम है वह कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, ये प्रदूषण नहीं करती है। ठीक है, यह गैस और पेट्रोल डीजल की तुलना में कार्बन डाइऑक्साइड सत्तर प्रतिशत, नाइट्रोजन सतासी प्रतिशत और जैविक गैसों का लगभग इतने प्रतिशत कम उत्सर्जन करती है। ओके, अब कह रहा कि सीएनजी का उपयोग सबसे पहले पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचपन को नई दिल्ली में हुआ था और इसकी शुरुआत दो हज़ार तीन में वहाँ सभी सीएनजी बसों के रूप में हो गई थी, जबकि पहला प्रयोग कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पचपन में हुआ था। कोई दिक्कत यहाँ तक? आते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उज्जैन का प्राचीन काल में नाम क्या था? उज्जैन का प्राचीन काल में नाम क्या था? ऑप्शन ए है तक्षशिला, ऑप्शन बी है अवंतिका, ऑप्शन सी है इंद्रप्रस्थ और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखो भैया, जो तत् उज्जैन का नाम था ये था आपका अवंतिका। क्या नाम था? अवंतिका। देखो करा उज्जैन का प्राचीन नाम अवंतिका था, इसके अन्य नाम भगवती, पद्मावती भी थे। भारत में पंचनगरी में प्रसिद्ध उज्जैनी नगरी का प्राचीन काल में नाम अवंतिका था, जो क्षिप्रा नदी के तट पर बसी थी। इसके अलावा अन्य भगवती और पद्मावती भी हैं। ठीक है, उज्जैन, उज्जैन, ओके, उज्जैन में ही ये भैया आपका कौन सा मंदिर है? महाकालेश्वर मंदिर। कौन सा? महाकालेश्वर मंदिर। ये कहाँ पे है? उज्जैन में स्थित है। कहाँ पे? उज्जैन में स्थित है। ठीक, कोई दिक्कत यहाँ तक किसी को? आते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका, क्या महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित की गई पत्रिका का नाम क्या था? महात्मा गांधी आप सभी को पता है दक्षिण अफ्रीका गए थे, तो वहां पे इन्होंने कुछ पत्रिकाएं भी प्रकाशित की थी, उनमें से कह रहा है इसका नाम क्या है? Navjivan, Harijan, Indian Opinion, Africa News. तो भैया जो था वो क्या था? इंडियन ओपिनियन था। ठीक है, गांधी जी ने अफ्रीका में इंडियन ओपिनियन नामक अखबार पत्र निकाला था, जो गुजराती, हिंदी, तमिल, अंग्रेजी में प्रकाशित होता था। ठीक है, अब सवाल ये उठता है कि गांधी दक्षिण अफ्रीका गए कब थे? तो गांधी जी अट्ठारह सौ तिरानबे में, तिरानबे में दक्षिण अफ्रीका गए थे। दक्षिण अफ्रीका क्या किए गांधी जी? अठारह सौ तिरानबे में गए। ठीक है, और लौट के आए थे नौ जनवरी, नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को गांधी जी भारत आए थे। गांधी जी लौट कर, लौट कर भारत आए थे कब? नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को। इसी कारण नौ जनवरी को प्रवासी, प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। नौ जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। और तीस जनवरी को, तीस जनवरी को सर्वोदय, सर्वोदय या शहीद दिवस, सर्वोदय या शहीद दिवस मनाया जाता है। और किसके उपलक्ष्य में? वही आपके इसी दिन करें, मतलब गांधी जी की मृत्यु यानी हत्या की गई थी। ठीक, अगला आता है, अगला क्वेश्चन आपका है क्या कि निम्न में से किस मुगल काल का ऐतिहासिक विवरण लिखा है? किसने मुगल काल का ऐतिहासिक विवरण लिखा है? गुलबदन बेगम, नूरजहां, जहां आरा बेगम, ज़ेबुन्निसा बेगम। तो यह किसने लिखा था? गुलबदन बेगम ने लिखा। ठीक, गुलबदन बेगम बाबर की पुत्री थी। किसकी पुत्री थी? बाबर की। और गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा की रचना की थी। इसके एक भाग में बाबर के बारे में वर्णन और दूसरे भाग में हुमायूं के इतिहास का वर्णन किया गया है। यह किस भाषा में है? तो फारसी भाषा में है। इसकी रचना हुमायूं के समय की नहीं थी। और बाबर की जो रचना है, बाबर की रचना, बाबर, एक मिनट, बाबर की जो रचना है वह है आपकी भैया बाबरनामा। बाबर नामा किसकी है? तो बाबर की है। ठीक है, बाबर नामा किसकी है? बाबर की है। कोई दिक्कत यहाँ तक? ओके, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो देखो भैया, अगला क्वेश्चन है कह रहा है कि स्वेज नहर किसको जोड़ती है, किसको मिलाती है? तो देखो, लाल सागर व अरब सागर, लाल सागर भूमध्य सागर, अरब सागर भूमध्य सागर, उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर। तो स्वेज नहर भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने का कार्य करती है। Option number B is right. कह स्वेज नहर मिस्र के सिनाई प्रायद्वीप में बनाई गई विश्व की सबसे बड़ी कृत्रिम नहर है। इसकी लंबाई मूलतः एक किलोमीटर और चौड़ाई लगभग 300 मीटर है। ठीक है, यह भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है। इसे अठारह सौ उनहत्तर में जहाज़ों के आवागमन के लिए खोल दिया गया था। ठीक है, तो अगर कह दिया जाए स्वेज नहर किसको किसको जोड़ती है, तो भूमध्य सागर को लाल सागर से। देखिए इसमें उसको दर्शाया गया एक मैप आपके पास ही दिया गया है और इस मैप में उस नहर को दर्शाया गया है। ठीक, कोई दिक्कत? आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन है आपका, क्या सारनाथ स्तंभ का निर्माण किया था? सारनाथ स्तंभ का निर्माण किसने किया था? तो भैया देखो, हर्षवर्धन ने, अशोक ने, गौतम बुद्ध ने, कनिष्क ने। तो सारनाथ में ज़्यादातर जो चीज़ें हुई है ना, वो अशोक ने किया था, अर्थात option number B is right. करा सारनाथ उत्तर प्रदेश के बनारस के समीप स्थित है। सारनाथ में मौर्य सम्राट अशोक ने महा ने महान ने ईंटों से 128 फीट ऊंचे धामेक धर्मराजिक बौद्ध स्तूप का निर्माण करवाया था। किसने करवाया था? तो अशोक ने करवाया था। ठीक, करा की बात कर राष्ट्रीय चिन्ह सारनाथ इसी अशोक स्तंभ के शीर्ष से ही के के शीर्ष की अनुकृति है, शीर्ष भाग से लिया गया है। भारत सरकार ने राष्ट्रीय चिन्ह को छब्बीस उन्नीस सौ पचास को राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में अपनाया था। भारत सरकार ने इसे किस रूप में बनाया? छब्बीस जनवरी 1950 को राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में अपनाया। ठीक, इसी स्थान पर गौतम बुद्ध ने पांच ब्राह्मण सन्यासियों को अपना प्रथम उपदेश दिया, जिसे धर्म चक्र परिवर्तन कहा गया था। गौतम बुद्ध का पहला उपदेश क्या कहलाता था? धर्म चक्र परिवर्तन। और सारनाथ के ऋषि पत्तनम या मृगांधवन के नाम से भी जाना जाता है। किसको? सारनाथ को। ठीक है, ये भैया देख लीजिए आपके महाराजा अशोक की ये इमेज है। ठीक है, ये बनी हुई है और इन्होंने ही दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, ईसा पूर्व में कहाँ विजय किया था? कलिंग पर। कलिंग पर विजय किया था। किसने? अशोक ने किया था। ठीक, आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन क्या रहा बच्चा? कह रहा है कि ब्रह्म समाज का सिद्धांत आधारित है। ब्रह्म समाज अर्थात किस पे बल देता है? नास, ना, नास्तिकता पर, अद्वैतवाद पर, एक देववाद पर, बहुदेववाद। तो भैया ये जो था ना, ये ब्रह्म समाज ये एक देववाद पर बल देता था कि भग सभी एक एकेश्वरवाद का सिद्धांत दिया था राजा राम मोहन राय ने कि एक भगवान की पूजा करिए, ठीक है। तो कह रहा है कि 1828 में राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की नींव डाली थी। किसकी नींव डाली? ब्रह्म समाज की। और ब्रह्म समाज का उद्देश्य शाश्वत अपरिहार्य ईश्वर की पूजा, जो सारे विश्व का कर्ता धर्ता और रक्षक है। ओके, फिर करा इसमें मूर्ति पूजा, बलि और निंदा की गई। इसमें मूर्ति पूजा, बलि और निंदा की गई है, ठीक। अगर कह दिया राजा राम मोहन के उपदेशों को दृढ़ करने के लिए आपस में एकता गठबंधन करना था, जिसका नया जीवन फूंकने में इसे ईश्वरवादी आंदोलन को बढ़ाने का कार्य महर्षि देवेंद्र नाथ ने किया था। कब? अठारह सौ अट्ठाईस से उन्नीस सौ पाँच तक, ठीक है। अब भैया जो राजा राम मोहन राय थे, इनका जन्म जो था ये कहाँ हुआ था? कोलकाता में, कोलकाता के राधानगर गांव में। कहाँ हुआ था? कोलकाता के राधानगर गांव में हुआ था। इन्होंने मिरातुल अखबार, मिरातुल अखबार प्रसार, प्रसारित किया। इन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना की, वेदांत कॉलेज की स्थापना की। इन्होंने ही, इन्होंने ही सती प्रथा का अंत किया, सती प्रथा का अंत किया। इन्होंने किसका अंत किया? सती प्रथा का अंत किया था, ठीक है। कब? अठारह सौ उनतीस में। किसके नेतृत्व में भैया? गवर्नर कौन था? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक था। कोई दिक्कत? ये भैया इमेज में देखिए राजा राम मोहन राय आपके बनाए गए हैं, ओके, यह उनकी इमेज दिखाई गई है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि वह कौन सा सेना नायक था जिसे बीजापुर के सुल्तान ने सोलह सौ उनसठ ईस्वी में शिवाजी को दबाने के लिए भेजा था। कहा कि वह कौन सा सेना नायक था जिसे बीजापुर के सुल्तान ने सोलह सौ उनसठ ईस्वी में शिवाजी को दबाने के लिए भेजा था। Option A Inayat Khan, option B Afzal Khan, option C Shaista Khan, option D Syed Khan Banda. तो ये भैया कौन थे? अफजल खां थे। कौन थे? अफजल खां थे। कहा सोलह सौ उनसठ में बीजापुर राज ने अपने प्रख्यात सरदार अफजल खां को शिवाजी को कैद करने या मार डालने के लिए भेजा था कि जाओ या तो उनको मार डालो या फिर उनको कैद कर लो, ठीक है। तो कह रहा वाई नामक स्थान से अफजल खां ने अपने दूत कृष्णा जी भास्कर से शिवाजी को मिलाने के लिए संदेश दिया और शिवाजी अफजल खां से मिलने और उसकी योजनाओं को ध्वस्त करते हुए उसे मार डाला। शिवाजी ने क्या कर दिया था? उसे मार डाला था। और बीजा उस समय बीजापुर का शासक कौन था? तो आदिल शाह हुआ करता था। ओके, कोई दिक्कत यहाँ तक किसी को? आते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और ये देखिए शिवाजी आपके, ये देखिए बनाया गया, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। ये कौन है? शिवाजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या रहा है बच्चा? कह रहा है कि मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? ऑप्शन सत्रह, ऑप्शन उन्नीस, ऑप्शन तेईस, ऑप्शन चौबीस। तो कौन सा भैया? ऑप्शन तेईस स्थित है, ठीक है। इसमें बालाश्रम वगैरह पे रोक है, बच्चों के प्रति कोई वो नहीं होगा। अनुच्छेद सत्रह में क्या है? तो भैया अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता का अंत, अस्पृश्यता का अंत। अगर कह दिया जाए अनुच्छेद उन्नीस तो वाक एवं वाक एवं अभिव्यक्ति अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किसमें? अनुच्छेद उन्नीस में है। ओके, तो देखो यहाँ पे कहना अनुच्छेद सत्रह अस्पृश्यता के अंत, अनुच्छेद उन्नीस वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अनुच्छेद तेईस मानव दुर्व्यवहार और बाल श्रम प्रतिनिधित्व पर, अनुच्छेद चौबीस बालक को संपूर्ण नियोजन में लगाने पर प्रतिबंध, प्रतिबिंद सॉरी प्रतिषेध। करा अनुच्छेद चौदह अनु, इस अनुच्छेद के अनुसार चौदह से कम उम्र के आयु के बच्चों को कारखाने वगैरह में नहीं रखा जाएगा या जोखिम भरे कार्यों में नहीं रखा जाएगा। ओके, इतना समझ में आया? कोई दिक्कत? आते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन बच्चा आपका कह रहा है कि पागलपंथी विद्रोह वस्तुतः एक विद्रोह था, किसका? भीलों का, गारों का, गोंडों का, कोलियों का। तो ये किसको था? गारों का था। गारो खासी जयंतियाँ कहाँ पाई जाती? मेघालय में, पहाड़ियाँ भी और जनजातियाँ भी हैं। करा पागलपंथी एक अर्धधार्मिक संप्रदाय था जिसे उत्तरी बंगाल के करम शाह ने चलाया था। करम शाह पुत्र उत्तराधिकारी टीपू धार्मिक तथा राजनीतिक उद्देश्यों से प्रेरित था। उसने जमींदारों और मुजारों के अत्याचारों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया, ठीक है। अठारह पच्चीस में टीपू ने शेरपुर पर अधिकार कर लिया था। अब विद्रोहियों ने गारो पहाड़ियां तथा इसके आसपास के क्षेत्र को अठारह चालीस से अठारह पचास तक उपद्रवग्रस्त बना रखा था, या फिर ये यहाँ तक उपद्रवग्रस्त बना रहा। ओके बच्चा, आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए करा है, लिखित में से किसने खंबात में तोड़ी गई मस्जिद का पुनर्निर्माण के लिए धार्मिक सहायता प्रदान की थी या आर्थिक सहायता, सॉरी आर्थिक सहायता प्रदान की थी? किसने? चामुंडराय, जयसिंह सिद्धराज, कुमारपाल, महिपाल। तो किसने किया था? जयसिंह सिद्धराज। करा गुजरात के चालुक्य अथवा सोलंकी वंश के प्रतापी शासक जयसिंह सिद्धराज ने खंबात की खाड़ी में तोड़ी गई मस्जिद के पुनर्निर्माण के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की थी। किसने की थी? तो भैया आप बताएंगे जयसिंह ने। करा सिद्धराज कर्ण का पुत्र था और अट्ठारह दस सौ चौरानबे से ग्यारह सौ तिरालीस तक उसने शासन किया था। प्रसिद्ध जैन आचार्य हेमचंद उसके दरबार की शोभा बढ़ाते थे और सिद्धराज ने मंडप बनवाया जहां उसने सात पूर्वजों के गजारोही मूर्तियां स्थापित करवाई। उसी ने सिद्धराज में रुद्र महाकाल की मंदिर का भी निर्माण करवाया था। कोई दिक्कत यहाँ तक? तो अगर कह दिया जाए खंबात की खाड़ी में स्थित मंदिर को किसने तोड़ा था, तो आप बताओगे भैया जयसिंह सिद्धराज ने ये तोड़ी गई मस्जिद की सहायता प्रदान की थी। ठीक, अगले क्वेश्चन भी आते हैं बच्चा। अगला क्वेश्चन करा है, जतिन दास किस आरोप में बंदी बनाए गए थे? जतिन दास किस आरोप में बंदी बनाए गए थे? मेरठ षड्यंत्र केस, पेशावर षड्यंत्र केस, लाहौर षड्यंत्र, चिटगांव। तो भैया लाहौर षड्यंत्र केस के तहत ये बंदी बनाए गए थे, क्योंकि सैंडर्स हत्याकांड में लाहौर षड्यंत्र के मामले में एच एस आर के अनेक क्रांतिकारी गिरफ्तार हो गए थे, उन पर लाहौर षड्यंत्र केस के तहत मुकदमा चला दिया गया। और यही जतिन दास अपनी मांगों को पूरा करने के लिए भूख हड़ताल के चौबीसवें दिन जेल में ही क्या हो गए थे, शहीद हो गए थे। तो देखो जैसे ये जो एच एस आर हैं, H S R A Hindustan Socialist Republic Association, ठीक है, ये कहने का मतलब पहले इसे एच आर ए कहा जाता था, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के नाम से जाना जाता था। ओके, अब इसमें ऐसा लग गया है, ये एच आर ए था तो इसका गठन 24 में हुआ था और एच एस आर ए फिर ये 1928 में बन गया था। ठीक है, यहाँ तक सभी को क्लासेस समझ में आई, और बच्चा अगर क्लासेस समझ में आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। ठीक, आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है, एलिफेंटा द्वीप कहाँ स्थित है? बंगाल की खाड़ी में, पाल्क स्ट्रेट, हिंद महासागर, अरब सागर। तो कहाँ स्थित भैया? अरब सागर में स्थित है। कह रहा है एलिफेंटा बम्बई से सात मील उत्तर पूर्व में समुद्र में स्थित एक द्वीप है। कहाँ स्थित है? समुद्र में स्थित एक द्वीप है। यह प्रसिद्ध गुफाओं, मंदिरों राष्ट्रकूट शासकों द्वारा करवाया गया था। यहाँ से पांच गुफा मंदिर प्राप्त हुए हैं, जिनमें हिंदू धर्म मुख्यतः शिव से संबंधित मूर्तियां हैं। ठीक, यहीं पर दो बौद्ध गुफाएं हैं। इन गुफाओं के निर्माण काल पाँचवीं आठवीं सदी में माना जाता है। और यहाँ से प्रसिद्ध त्रिमूर्ति भगवान शिव की प्रतिमा प्राप्त हुई थी। ये देखिए आपको वो भैया दिखाया गया है एलिफेंटा द्वीप। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि दिल्ली सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया था। किसने दिया था डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण? अमीर खुसरो, इब्न बतूता, सुल्तान फिरोज शाह, जियाउद्दीन बर्नी। तो देखो भैया, कह रहा इब्न बतूता शेख अब्दुल फजल 1833 से 34 में मोरक्को से मूल निवासी के रूप में भारत आया था और यह अफ्रीका का निवासी है। ठीक, सल्तनत काल में मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में ये भारत आया था और तुगलक ने इसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया था और इसने 1342 में सुल्तान का राजदूत बनकर चीन भेज दिया गया। और इब्न बतूता ने बुक लिखी थी जिसका नाम था रिहला। उस बुक का क्या नाम है? तो उस बुक का नाम है रिहला। ठीक है, और अगर कह दिया जाए इसकी पुस्तक विदेशियों, व्यापारियों, आगमन, डाक चौबे और गुप्तचर के पास अधिक से अधिक जानकारी संग्रहित होनी चाहिए। ठीक है, तो इतनी चीज़ आपको ध्यान दीजिएगा। ये देखो मोहम्मद बिन तुगलक है। अब अगर कह दिया जाए कि जो इब्न बतूता था, इब्न बतूता ये तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में आया था। कब आया था? तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में आया था, ठीक है। लेकिन अब जो है भैया सबसे बड़ी बात यह है कि जो इब्न बतूता था ना, ये किसके समय में आया था? तो एम बी टी के समय में, मोहम्मद बिन तुगलक के समय में आया था। कौन? इब्न बतूता। कोई दिक्कत? बोलो जल्दी। ओके, तो यहाँ पे भैया क्या हो जाएगा? Option number B is right, Ibn Battuta. चलो आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है, तो देखो भैया, क्या महात्मा गांधी के साथ चंपारण सत्याग्रह में भाग लेने में सम्मिलित थे कौन? वल्लभ भाई पटेल और विनोबा भावे, जवाहरलाल नेहरू और राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण सिंह, महादेव देसाई और मनीबेन पटेल। तो भैया इनके साथ कौन कौन शामिल थे इसमें? बोलो जल्दी। तो देखो भैया, अगर कह दिया जाए क्वेश्चन नेक्स्ट है, कहा कि महात्मा गांधी के साथ चंपारण सत्याग्रह में भाग लेने में सम्मिलित थे वल्लभ भाई पटेल और विनोबा भावे, जवाहरलाल नेहरू और राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण सिंह, देव महादेव देसाई और मनीबेन। तो भैया कौन थे? राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण सिंह थे। करा नील की खेती से संबंधित विवाद में गांधी जी 1917 में राजकुमार शुक्ल के बुलाने से चंपारण आए थे। कौन आया था? गांधी जी आए थे। और करा कि गांधी ने चंपारण में पहली बार बात के अनुचित आदेशों की अवज्ञा और शांतिपूर्ण तरीके से प्रतिरोध किया और अंग्रेज उनकी बात मानने के लिए मजबूर हुआ था, ठीक है। और करा इस अभियान में ब्रज किशोर, राजेंद्र प्रसाद, महादेव देसाई, पोखरे, जेबी कृपलानी, ये सब आदि लोग क्या हुए थे? शामिल हुए थे, ठीक है। गांधी जी चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? 1917 में। तो कहाँ हुआ था भैया? बिहार में। और गांधी जी 1916 के लखनऊ अधिवेशन में, लखनऊ अधिवेशन में किसमें? लखनऊ अधिवेशन में जाके गांधी जी से मिले थे, ठीक है। तो कोई सॉरी, लखनऊ अधिवेशन में जब गांधी जी गए थे तो वहाँ पे ये जो आचार्य राजकुमार थे, कौन थे? राजकुमार शुक्ल, जिन्होंने गांधी जी को चंपारण सत्याग्रह के लिए बुलाया था, गांधी जी उनसे वहीं पर पहली बार मिले थे। ओके, आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है बच्चा कि बौद्ध संरचना धामेक स्तूप कहाँ स्थित है? बौद्ध संरचना धामेक स्तूप कहाँ स्थित है? तो option A Sarnath, B Sanchi, C Konark, D Mahabalipuram. ये कहाँ है? सारनाथ में स्थित है, ठीक। धामेक स्तूप सारनाथ में स्थित एक प्रसिद्ध बौद्ध स्तूप है। माना जाता है कि धामेक स्तूप वह स्तूप है जहाँ से भगवान बुद्ध ने अपने शिष्यों को प्रथम उपदेश दिया था। और बुद्ध जी ने अपना पहला उपदेश किस भाषा में दिया था? तो पाली भाषा में दिया था। सांची कहाँ है? कर्नाटक कहाँ है? तो आप सॉरी कोणार्क, सांची और कोणार्क आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि ये दोनों स्थल कहाँ पे इस आते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है आपका, करा कि मानव शरीर का औसतन तापमान क्या है? औसत तापमान चौंतीस डिग्री सेंटीग्रेड, पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड, छत्तीस डिग्री सेंटीग्रेड, सैंतीस डिग्री। तो भैया कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। मानव शरीर का औसत तापमान जो अट्ठानबे दशमलव छः फारेनहाइट होता है, लेकिन सेल्सियस में कितना होता है? सैंतीस होता है। और अगर कह दिया जाए भैया किसमें, केल्विन में, तो केल्विन में 310 केल्विन होता है। सामान्य मनुष्य का शारीरिक ताप केल्विन में 310 होता है। ओके, और ये चीज़ यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक से आ गई है, इसको आप लोग कट कर दीजिएगा। ओके, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं, क्यों? क्यों, कारण क्या है? तो कह रहा है क्योंकि वो बहुत ऊंचाई से गिरती हैं, हवा में प्रतिरोध होता है, जल में पृष्ठ तनाव होता है, उपयुक्त वैसे कोई नहीं। तो भैया जल में पृष्ठ तनाव के कारण क्या होती है? वर्षा की बूंदें गोल दिखाई पड़ती हैं। तो कह रहा है द्रव वह गुण है जिसके कारण इसका मुक्त पृष्ठ तनित कलाकार के रूप में कार्य करता है, उसे पृष्ठ तनाव कहा जाता है। और कह रहा दिए गए आयतन के लिए गोलाकार आकृति के पृष्ठ का केवल आकृतियां पृष्ठ क्षेत्रफल से कम होता है। द्रव स्वतंत्र पृष्ठ कम से कम क्षेत्रफल को घेरने का प्रयास करता है, अतः इसी कारण वर्षा की बूंदें जलान जलाने पर तथा शीशा से गोल हो जाता है। ठीक है, पृष्ठ तनाव के कारण ही मच्छर पानी पर तैरते हैं। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है बच्चा आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा जानवरों का एक तीव्र वायरल रोग है जो मनुष्यों में एक संक्रमण संक्रमित जानवर के काटने से फैलता है? भाई अगर मान लो कोई कुत्ता उत्ता पागल हो काट लेता तो कौन सी बीमारी होती है? Haemophilia no, cancer no, rabies yes, गलसुआ no. तो क्या होता है? रेबीज होता है। रेबीज कुत्ता, बिल्ली, बंदर, चमगादड़, इन सबके काटने से क्या होता है? पागल हो तो ज़्यादा इफेक्टिव होता है, रेबीज होता है। कह रहा है रेबीज जानवरों द्वारा फैलने वाला एक तीव्र वायरल रोग है जो मनुष्यों में संक्रमित जानवरों के काटने से फैलता है या कुत्तों, चमगादड़, लोमड़ी आदि जीवों में काटने से फैलता है। रेबीज का वायरस तंत्रिका तंत्र यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम को क्या करता है? डैमेज करने लगता है, ठीक, इसको प्रभावित करता है, जिससे पीड़ित व्यक्ति सामान्य नहीं रह पाता। और रेबीज हाइड्रोफोबिया कहते हैं क्योंकि इसमें मरीज पानी से डरने लगते हैं। ये जो रेबीज जो बीमारी होती है इससे हाइड्रोफोबिया भी कहा जाता है। और इसके कारण व्यक्ति क्या करता है? पानी से डरता है। जैसे कुत्ते वगैरह नहीं डरते हैं पानी को देखकर, तो वैसे इसमें व्यक्ति डरने लगता है, कुत्तों की जैसी मुख से आवाज़ भी निकालने लगता है। ओके, कोई दिक्कत? और दोस्तों अगर ये सेशन अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रसायन फल पकाने में सहायक होता है? तो option A ethanol, option B astringent, option C isoproturon और ऑप्शन डी मैलेथियन। ठीक है, तो भैया देखो अगर कह दिया जाए कि फलों को पकाने के लिए कौन सा होता है तो इथेफॉन होता है। क्या होता है? इथेफॉन। कह रहा है एथिलीन, एसिटिलीन, प्रोपेलिन, इथेफॉन और कार्बाइड फल पकाने में प्रयोग किया जाता है। और मैलेथियन पेड़ पौधों को जीवाणुओं से बचाने के लिए छिड़काव किया जाता है। मैलेथियन पेड़ पौधों को जीवाणुओं से बचाने के लिए क्या किया जाता है? छिड़काव किया जाता है। कोई दिक्कत यहाँ तक? ओके बच्चा, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा कि मोहम्मद गौरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया था? ऑप्शन है तराइन का युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे, तराइन का युद्ध बारह सौ ग्यारह सौ बानवे, चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे, कन्नौज का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे। तो यह चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में मोहम्मद गौरी ने चंदावर के युद्ध में जयचंद को पराजित किया था। विजयचंद्र का पुत्र जयचंद 1170 से बारह सौ चौरानवे गढ़वाल वंश के अंतिम शासक के रूप में था। भारतीय लोक साहित्य तथा कथाओं में वह राजा जयचंद्र के नाम से विख्यात था। किस नाम से? राजा जयचंद्र के नाम से विख्यात था। ओके, फिर यहीं पे ध्यान दीजिएगा राम मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को द्वितीय युद्ध के जीतने के बाद चौरानवे, हाँ ठीक है, मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान से तृतीय युद्ध जीतने के बाद क्या किया था? ग्यारह सौ चौरानवे चंदावर के युद्ध में आक्रमण किया, जिसमें उसने किसको हरा दिया था? जयचंद को। और जयचंद की सेना क्या हुई थी? पराजित हुई थी और जयचंद इसमें मारा गया था। अब बात आती है ग्यारह सौ इक्यानवे का जो तराइन का युद्ध हुआ था, ये पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी ग्यारह सौ इक्यानवे का, कब? ग्यारह सौ इक्यानवे का गौरी प्लस चौहान के बीच हुआ था। अब इसमें चौहान जीत गया था और गौरी क्या हुआ था? हार गया था। ग्यारह सौ बानवे में फिर इन्हीं दोनों के बीच युद्ध हुआ था, इसमें चौहान हार गया था, गौरी जीत गया था, ठीक है। तब जाके ग्यारह सौ चौरानवे चंदावर का युद्ध होता है। कोई दिक्कत यहाँ तक? किसी कोई समस्या? ओके बच्चा, और मैं आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छी खासी नोट्स बना रहे होंगे और हम लोगों के साथ अच्छी खासी तैयारी कर रहे होंगे, क्योंकि यह सेशन आपके आने वाली विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और जो बच्चे इस वीडियो को डायरेक्ट देख रहे हैं, इससे पहले दो तीन क्लासेज अपलोड हो चुकी हैं, आप उनको अच्छी तरीक़ा से देख सकते हैं। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन करा है, अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? ऑप्शन है नलिनी सेन गुप्ता, सरोजिनी नायडू, एनी बेसेंट, कादम्बनी बोस। तो भैया कौन थी? एनी बेसेंट थी। कौन थी? एनी बेसेंट। पहली महिला पूछा, अगर भारतीय महिला पूछा तब आप सरोजिनी नायडू को टिक करते, तो करा एनी बेसेंट एक आयरिश महिला थी, उन्नीस सौ चौदह के मद्रास अधिवेशन में ये शामिल हुई थी। और अखिल भारतीय कांग्रेस के कलकत्ता के बत्तीसवें अधिवेशन अठारह सौ उन्नीस सौ सत्रह को हुआ था, जिसमें एनी बेसेंट ने अध्यक्षता की थी और कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला बनी थी। कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला कौन है? तो एनी बेसेंट है। जबकि भारतीय मूल की प्रथम महिला जिन्होंने इसकी वो की थी अध्यक्षता, वो थी आपकी सरोजिनी नायडू। इन्होंने चालीसवें अधिवेशन में 1925 को कानपुर में इसकी अध्यक्षता की थी। कोई दिक्कत यहाँ तक किसी को? ओके बच्चा, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, करा दारा शिकोह ने किस शीर्षक के अंतर्गत उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था? ऑप्शन है अल फिहरिस्वत, किताब अल बयां, मन उल बहरीन, सिर्र ए अकबर। तो किसका भैया किया था? तो इन्होंने फारसी भाषा में अनुवाद सिर्र ए अकबर का किया था। किसका किया था? सिर्र ए अकबर का किया था। Option number D is right. Okay, एक मिनट इसको येलो कलर से हाईलाइट कर दे, थोड़ा दिखेगा।
ठीक है, सिर्र ए अकबर की स्थापना की थी। अब कह रहा शाहजहां मुमताज महल के सबसे बड़े पुत्र दारा शिकोह ने बनवाया था। शाहजहां मुमताज महल के सबसे बड़े पुत्र दारा शिकोह ने बावन उपनिषदों का फारसी भाषा में अनुवाद सिर्र अकबर नाम से करवाया था। मतलब जो शाहजहां थे और शाहजहां और मुमताज का जो लड़का था दारा शिकोह, उसने बावन उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में करवाया था। उपनिषदों की संख्या कितनी थी? तो एक सौ आठ थी।